हाँ साथियों गवर कर रहे हैं यह राधिक ऐसा टीटूप चैनल के माधिम से यह भजनम देने के लिए जा रहे हैं आप लोगों तक मैं धर में इस धर्म पर जारक हमारा साथ दे रहे हैं हमारी सिस्या बाबाती जी गुमारी अंजली सास्री जिस्वे तारा आपने पुत्र रोहित की असको लेकर के मर घट पहुची है तो हरी चंद ने देखा है तो बोले सोते हुए मर घट पे मुझे जिसने जगाया है सोते हुए मर घट पे सोते हुए मर घट पे मुझे किसने जगाया है सोते हुए मर घट पे महराज जिस समय हरी संद ने काहे सोते हुए मरगड को आज किसले जगा दिया है तो महराज तारा ने जबाब दिया है सोते हुए मरी घटी को आज हमने जगा आया है मैं मारी विपोता की महराज मैं मारी विपोता की ना कोई सहारा है हाँ तारा जबाब देती है रोगर की गेती है महराज ये रोहित कुमरे छईया ये रोहित कुमरे छईया कारे नाग ने खाया है हे तारा मैं मजबूर हूँ क्योंकि तुम्हें नहीं मालूम है सायर जिस दिन में कासी बिग गया था हमारे दिल में उसी दिन आज सब की जूट गई थी क्योंकि प्रियत तुम्हें नहीं मालूम है मैं नौकर हूँ का लूका हर दूस का निवाना है मैं नौकर हूँ का लूका हर दूस का निवाना है मुझे दाग लगे सुट का हर दूस का चुकाना है महराज थारा रोकर के बोली है आप क्या भूल गए हो अरे आपका ये पुत्र रोई थे मैं आपकी रानी थारा हूँ भाईया तारा रो रोकर के उस मरगट में किस तरी से महराज हर इस चंद से कहती है क्या भूली गए स्वाबी ये लाल तुम्हारा है महराज ये तुम्हारा ही वालक है क्या भूली गए स्वाबी ये लाल तुम्हारा है और मैं मारी विपोता की मैं मारी विपोता की ये लाल तुम्हारा है प्रिये माद करना मुझे क्योंकि वो दिन याद करो जब साय तुम जल भरने आई थी और हमसे घड़ा नहीं उठ रहा था मैं तुमसे कह रहा था मेरा घड़ा उठवा दो मेरा घड़ा उठवा दो लेकि तुमने जवाब नहीं दिया था तुमने यही कहा था मैं एक ब्रामण के हनोकरी करती हूँ मैं और तुम तो एक जात के डोम के आ रहे रहे हो मैं आपका घड़ा नहीं सुझती हूँ कुछ याद करो गोरी घड़ा तुमने न उठवाया था हो पूठी ना बात हमसे पूठी ना बात हमसे ना डिया ये सहारा था पूठी ना बात हमसे सोते हुए मर घड़ते मुझे तुसने दगाया है सोते हुए मर घड़ते मुझे झालनो भी पूठी जड़ते झाल झाल